Subscribe करें मेरे YouTube channel को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 27 सितंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2078 मास चल रहा है आश्विन का, तिथि कृष्ण पक्ष की षष्ठी की तिथि है, सोमवार का दिन है, नक्षत्र है रोहिणी, योग है सिद्धि और करण है वाणिज्य। और व्रत पर्व और त्यौहार की अगर बात करते हैं तो रोहिणी व्रत आज मनाया जा रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आज अनावश्यक धन व्यय की स्थिति आपके लिए बनती है। रुका हुआ पैसा मिल जाए इसके भी योग आपके लिए बन रहे हैं। तो जहां आपका पैसा अटका है आज आपको तगादा जरूर करना चाहिए। ओम गतिने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। संध्या काल में विद्यार्थी वर्ग को अध्ययन करने से बचना होगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यभार की अधिकता रहेगी और कार्यों में सफलता के लिए बहुत कठिन परिश्रम आज आपको करना पड़ेगा। ओम गुणातीताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। रात्रि काल में बाग बगीचे में, उपवन में जाने से आपको बचना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी रुके हुए काम को पूरा करने में उच्चाधिकारियों का आज आपको सहयोग मिलेगा। पुराने कर्ज से मुक्ति के योग भी आपके लिए बनते हैं। ओम ग्रहपतये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। यात्रा में लापरवाही करने से आपको बचना होगा। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में काम की अधिकता रहेगी और दिन भागदौड़ में बीतेगा। ओम गौरी पुत्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। दिन में शयन करने से आपको बचना चाहिए। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आकस्मिक धन लाभ के योग आपके लिए बनते हैं। नौकरी में मनचाहा स्थानांतरण या पदोन्नति की संभावना भी दिखती है। ओम चक्रिणी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करें। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए नौकरी पेशा लोगों को नौकरी में तरक्की मिलने के योग दिखते हैं। कार्यक्षेत्र में काम की अधिकता रहेगी, लेकिन सहयोगियों की मदद से कार्य में बड़ी सफलता प्राप्ति के योग आपके लिए बन रहे हैं। ओम चंडाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। भूखे पेट, खाली पेट घर से आप बाहर मत निकलिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यभार की अधिकता रहेगी, लेकिन सहकर्मियों की मदद से कार्यों में आपको सफलता मिल जाए ऐसी स्थिति बनती है। ओम चतुराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी वृद्ध व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आपको बचना होगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में आशानुरूप सफलता नहीं मिलने से मन व्यग्र रह सकता है। मन में थोड़ी सी आज उत्तेजना रह सकती है। ओम कांताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक तनाव से आपको बचना चाहिए। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए शारीरिक और मानसिक रूप से थकान का अनुभव कर सकते हैं। ओम कृतने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। संपत्ति या उसके अलावा अन्य कहीं निवेश की योजना हो तो उससे आपको बचना होगा। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए रुका हुआ धन वापस मिलने का योग है। साथ ही साथ क्रोध पर आपको आज नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है।
ओम कैवल्य सुखदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। दिल की बात आप हर किसी से चर्चा न करें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार धंधे में परेशानी का सामना आपको करना पड़ सकता है। धार्मिक और आध्यात्मिक कार्यों के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा। ओम गजाननाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। आलस्य को आप अपने ऊपर हावी न होने दें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रॉपर्टी में निवेश आपके लिए लाभदायी होगा। कार्यभार की अधिकता रहेगी, लेकिन कार्यों में सफलता मिलने से आर्थिक पक्ष भी मजबूत हो, कुछ सेविंग्स भी आप करें, इस बारे में आपको ध्यान रखना होगा। ओम गणेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और यात्रा करने से आपको बचना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि श्राद्ध पक्ष में, पितृपक्ष में भूल करके भी कौन से 9 काम नहीं करना चाहिए जिससे आपके पितृगण, आपके पितृदेवता रुष्ट हो सकते हैं, आपके ऊपर क्रोधित और नाराज हो सकते हैं। तो वो कौन से 9 काम हैं, बहुत ध्यान से समझिए। भाद्रपद मास के पूर्णिमा से लेकर के आश्विन मास की प्रतिपदा से, कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा से अमावस्या तक का जो समय होता है, यह 16 दिन पितृपक्ष का समय होता है। पितृपक्ष यानी श्राद्ध पक्ष के दिन पितरों को याद करने और उनसे आशीर्वाद प्राप्त करने के, उनके प्रति अपनी कृतज्ञता प्रदर्शित करने के दिन होते हैं। शास्त्रों के अनुसार इनकी पूजा करने से घर में सुख शांति बनी रहती है और कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती। इस दौरान पितरों की संतुष्टि और प्रसन्नता के लिए कुछ खास नियमों का पालन करना विशेष शुभदायी माना गया है। तो सबसे पहला क्या नियम है कि आपको किसी भी व्यक्ति को संयम बरतना होगा, अपने इंद्रियों पर नियंत्रण रखना होगा, क्रोध न करें, शारीरिक संबंध इत्यादि आप न बनाएं इस दौरान। इस बारे में विस्तार से समझिए। पितृपक्ष में महिला और पुरुष दोनों को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इन दोनों, इन दिनों पितृ आपके परिवार में, आपके घर में सूक्ष्म रूप से विद्यमान रहते हैं, वो वहां निवास कर रहे होते हैं। ये दिन पितरों को याद करने और उनका आशीर्वाद लेने के लिए हैं, इसलिए इन दिनों में शारीरिक संबंध से परहेज रखना चाहिए। पुरुषों को ध्यान रखना होगा कि दाढ़ी मूछ आप ना कटवाएं। पितृपक्ष में पुरुषों को दाढ़ी मूछ नहीं कटवानी चाहिए। वैसे यह नियम सभी पर लागू नहीं होते हैं, जिनके माता-पिता हैं उनके लिए यह नियम नहीं है। जो लोग पितरों की पूजा कर रहे हैं, जिनके माता-पिता या दोनों में से कोई भी एक नहीं है, जो पिंडदान कर रहा है, जो तर्पण कर रहा है, उन्हें इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान लोहे के बर्तन का प्रयोग वर्जित बताया गया है। संभव हो सके तो ब्राह्मणों को पत्तल पर भोजन कराएं और स्वयं भी पत्तल पर भोजन करें। शास्त्रों में बताया गया है कि पितृपक्ष में पितृ पूजन के दिन इस तरह भोजन करना बहुत ही शुभ फलदायी होता है। पितृपक्ष में घर आए हुए अतिथि अथवा भिखारी को भी भोजन और पानी दिए बिना आपको विदा नहीं करना चाहिए, उन्हें जाने नहीं देना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि पितृ किसी भी रूप में आपके द्वार पर आ सकते हैं और अन्न जल मांग सकते हैं। इसके लिए कभी भी किसी का अनादर अपमान आप न करें, खासतौर पर कोई व्यक्ति जो आपके दरवाजे पर आया हो।
पितृपक्ष में पितृगण अपने परिजनों के साथ रहते हैं और उनके व्यवहार को देखते हैं। जिन परिवार में लोग मिलजुल करके आनंद के साथ, मंगल के साथ रहते हैं, उनके पितृगण उन पर प्रसन्न होते हैं और समृद्धि का आशीर्वाद देकर के वहां से वो जाते हैं। जहां आपस में कलह क्लेश, लड़ाई झगड़े का वातावरण रहता है, उस घर में बरकत नहीं रहती, क्योंकि पितृगण ऐसे में नाराज होकर के वापस जाते हैं। शास्त्रों में काले तिल को बहुत महत्वपूर्ण बताया गया है। श्राद्ध या फिर तर्पण कराते समय इन्हीं का प्रयोग करना चाहिए। इस बात का आप खास ध्यान रखें कि पितरों की संतुष्टि के लिए दोपहर के समय ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। ऐसा इसलिए कहा गया कि आधा प्रहर का समय पितरों का होता है। सुबह और शाम देवताओं की पूजा की जाती है, तो जो आधा पहर दोपहर का समय है, इस समय में ही तर्पण, श्राद्ध और पितरों का भोजन वगैरह, श्राद्ध वगैरह किया जाना चाहिए। पितृपक्ष में नए घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए, ऐसी मान्यता है। असल में नया घर लेने की कोई मनाही नहीं है। दरअसल जिस घर में पितरों की मृत्यु होती है वह अपने उसी स्थान पर लौटते हैं। उस वक्त जब वह लौटते हैं और परिजन उस स्थान पर नहीं मिलते तो उनको तकलीफ, कष्ट हो सकता है। इसलिए आपको इस दौरान अपना स्थान परिवर्तन नहीं करना चाहिए। अपने नए घर में इस दौरान आपको प्रवेश नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में जो लोग पितरों का पूजन और पिंडदान करते हैं उन्हें तामसिक भोजन जैसे मांस, मदिरा, नशे वगैरह की चीज़ें, इनसे परहेज रखना चाहिए और सात्विक भोजन करना चाहिए। आचार विचार व्यवहार आपका सात्विक हो। जिनके माता पिता जीवित हैं उनके लिए कोई विशेष नियम नहीं होता। वैसे इच्छा हो तो इस दौरान सात्विक भोजन ही करें, वो आप हर व्यक्ति के लिए, हर किसी के लिए सर्वोत्तम है। पितृपक्ष में पशु पक्षियों के लिए दाना पानी और भोजन का इंतजाम करना चाहिए। किसी भी जानवर को परेशान नहीं करना चाहिए, ऐसा हमारे शास्त्रों का मत है। इसके पीछे पुनर्जन्म की मान्यता है। पुराणों के अनुसार मृत्यु के बाद कौन किस योनि में गया है ये कोई नहीं जानता। आपके पितृ मनुष्य हुए या पशु पक्षी, यह जान पाना कठिन है। इसलिए सभी जीवों में पितरों का वास मान करके उनको कष्ट देने से बचना चाहिए। मेरे गुरुजी कहा करते हैं कि अगर शास्त्रों का ये मत है कि आत्मा में ही परमात्मा है तो तो किसी जानवर में भी आत्मा है, वो आत्मा किसी की भी हो सकती है। तो इस बात को ध्यान में रख करके आपको किसी भी प्राणी को कष्ट देने से, यातना देने से बचना चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना।
आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।